नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC MTS 2020 की फाइनल कट ऑफ और रिज़ल्ट के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी प्रकार के जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट या रिज़ल्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी new update आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपके SSC MTS 2020 के tier 2 के result का वेट कर रहे कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आपका रिज़ल्ट अब किसी भी दिन डिक्लेयर किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। अब अगर दोस्तों हम बात करें फाइनल कट ऑफ की, तो दोस्तों फर्स्टली अगर हम वैकेंसी को देखें तो 2019 में आपकी जो वैकेंसी थी उनके कंपैरिजन में 2020 में आपको काफ़ी कम वैकेंसीज देखने को मिली हैं। और इंक्रीमेंट की बात करें वैकेंसीज़ में तो दोस्तों इंक्रीमेंट भी दोस्तों मुश्किल है क्योंकि आपकी 2021 के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और 2022 का नोटिफिकेशन आपका जारी होने ही वाला है। तो वैकेंसी में थोड़ा इंक्रीमेंट कम है और होंगी तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आपकी चार पाँच के आसपास वैकेंसी जा सकती है, इससे ज़्यादा वैकेंसी इंक्रीज़ नहीं होंगी। और दोस्तों अगर हम फाइनल कट ऑफ की बात करें ऑल स्टेट के लिए, जैसे कि कोई कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो ऑल स्टेट प्रीफरेंस फिल करते हैं अपने फॉर्म में, तो दोस्तों अगर आपने किसी भी स्टेट के लिए अप्लाई किया है और अगर हम लास्ट ईयर से कंपेयर करें फर्स्ट फर्स्ट टायर की कट ऑफ को और साथ ही फाइनल कट ऑफ को, तो हमको जो डिफरेंस देखने को मिलता है वो आपका एट टू ट्वेल्व मार्क्स का डिफरेंस देखने को मिलता है on an average for all state. हम ये सारी स्टेट की बात कर रहे हैं एवरेज, ठीक है दोस्तों, क्योंकि वन बाई वन आपकी ट्वेंटी पूरी स्टेट्स को लेना is not possible, ठीक है। तो हम ये एक एवरेज लेकर चल रहे हैं कि एट टू थर्टीन मार्क्स अगर वेटेज है आपके कट ऑफ में, डिफरेंस है मार्क्स में, तो आप फाइनल सिलेक्शन के लिए बिल्कुल एलिजिबल हो। अगर आपका अगर आपका टायर टू क्लियर हो जाता है और आपकी जो कट ऑफ है उससे आपके एट टू ट्वेल्व मार्क्स ज़्यादा हैं तो आप बिल्कुल फाइनल सिलेक्शन के लिए एलिजिबल हो, अगर आपका सारे टायर बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं तो। ठीक है दोस्तों, तो यही बात आपको बतानी थी कि अगर आपके कट ऑफ से एट टू ट्वेल्व मार्क्स ऊपर हैं और आपका टायर टू क्लियर हो जाता है तो फाइनल सिलेक्शन से आपको कोई नहीं रोक सकता। आप बिल्कुल अपने डीवी पर फोकस करें क्योंकि वही एक स्टेप रह जाता है फिर आपकी जॉब और सिलेक्शन के लिए। ठीक है दोस्तों, और जैसे ही रिज़ल्ट आता है हम आपको तुरंत वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म करेंगे जिससे कि आप अपना रिज़ल्ट चेक कर पाएंगे और आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे रिज़ल्ट चेक करने के लिए। तो दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में एक new update के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी प्रकार की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।